Hello guys, welcome to my channel. So आज से हम एक नया टॉपिक trignometry स्टार्ट करेंगे, ठीक है। सो ये trignometry टेंथ क्लास के बच्चे भी देख सकते हैं और जो कॉम्पिटिटिव exams की तैयारी कर रही हैं वो भी इसको lectures को देख सकते हैं, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं trignometry से। देखिए देखिए trignometry में हम हर चीज़ कवर करेंगे, जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं हम सारे क्वेश्चंस, ठीक है, trignometry के करेंगे, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं trignometry से, ठीक है। सो स्टार्ट कर देखिए, सबसे पहले trignometry में आप देखते हैं राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है। देखो trignometry में हम देखते हैं राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, ठीक है। ये राइट एंगल ट्रायंगल है, यस, ठीक है। मैं इसका नाम दे देती हूँ इस ट्रायंगल का ए, बी और सी, ठीक है। ए बी सी मैंने इस ट्रायंगल का नाम दे दिया, ठीक है। और ये वाला जो एंगल होगा, ये एंगल होगा, ये कितने डिग्री का होगा? ये एंगल 90 डिग्री का होगा, यस, आपको पता है ये एंगल कितने डिग्री का होगा, ये 90 डिग्री का होगा। और जो ये दोनों एंगल होंगे, मान लो ये जो दोनों एंगल होंगे, मान लो अगर ये एंगल, मान लो अगर ये एंगल थीटा है, अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल कितना होगा, ये एंगल कितना होगा, ये 90 माइनस थीटा होगा। ये एंगल, ये एंगल कितना होगा, 90 माइनस थीटा। देखो आपको पता है जो ट्रायंगल में जो तीनों एंगल्स का जो सम होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री होता है। वो कितना होता है, वो 180 डिग्री होता है। आपको पता है sum of, sum of three angles, sum of three angles of a triangle, of a triangle is 180 degree, 180 degree का होता है, यस। अगर ये वाला एंगल, अगर ये वाला जो एंगल है वो 90 डिग्री है, अगर ये वाला एंगल जो 90 डिग्री है तो आपको पता है ये जो दोनों एंगल होंगे वो क्या होंगे, वो दो, ये दोनों एंगल क्या होंगे, ये दोनों एंगल एक्यूट एंगल होंगे। ये क्या होंगे, ये 90 डिग्री से कम होंगे। ये 50, 60, 70 कितने भी हो सकते हैं, लेकिन जो ये दोनों एंगल होंगे वो कितने होंगे, वो एक्यूट एंगल होंगे और 90 डिग्री से कम होंगे। ये दोनों एंगल्स क्या होंगे, ये दोनों एंगल्स एक्यूट एंगल होंगे। एक्यूट एंगल क्या होता है, जो 90 डिग्री से कम होता है। ये क्या होंगे ये दोनों एंगल, ये एक्यूट एंगल होंगे, ये दोनों के दोनों लेस देन होंगे 90 डिग्री। आपको पता है, आप देखो यहां से आप देख भी सकते हो, जब आप इन तीनों एंगल का सम करोगे, जब आप इसका सम करोगे तो क्या होगा, 90 plus theta plus 90 minus theta कितना होगा। देखो थीटा से थीटा कैंसिल हो गया, 90 प्लस 90 कितना होता है, 180 डिग्री। आ गया 180 डिग्री, ये 90 डिग्री।
आ गया ना 180 डिग्री। तीनों एंगल्स का सम कितना आ गया, 180 डिग्री आ गया, ठीक है। सो दैट मीन्स अगर ये वाला 90 डिग्री है तो ये दोनों एंगल्स क्या होंगे, ये दोनों एंगल्स एक्यूट एंगल होंगे, that means less than 90 degree होंगे, ठीक है। अब एक और चीज देखिए, अब देखिए एक और बात, एक चीज देखिए, देखो मैंने अगेन मैं क्या कर रही हूँ, एक राइट एंगल ट्राइंगल बनाती हूँ। मैंने अगेन एक मैंने राइट एंगल ट्राइंगल बनाया जहां पे ये वाला एंगल कितना है, 90 डिग्री है, ये फिक्स है। मैं इसको नाम दे देती हूँ इस ट्राइंगल को ए बी सी, ठीक है। आपको पता है, आपको ये चीज पता होगी 90 डिग्री के जो सामने वाली साइड होती है, 90 डिग्री के जो सामने वाली साइड होती है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। हम इसको शॉर्ट फॉर्म में एच से लिखते हैं और ये क्या होते हैं, इसको हम हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, हाइपोटेन्यूज, ठीक है। ये क्या होती है, ये हाई, हाइपोटेन्यूज। 90 डिग्री के जो सामने वाली साइड होती है उसे हम क्या बोलते हैं, हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। और अगर मान लो ये वाला एंगल आपका थीटा है, अगर मान लो आपका ये वाला जो एंगल है वो क्या है, थीटा है, जो थीटा के सामने वाली साइड होती है, थीटा के जो सामने वाली साइड होती है उसे हम क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर। इसे हम किससे डिनोट करते हैं, पी से डिनोट करते हैं और क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर। ये क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। और जो थीटा के साथ वाली जो साइड होती है उसे हम क्या बोलते हैं, बेस बोलते हैं। किससे डिनोट करते हैं, बी से। तो आपको इतना समझ आ गया, 90 डिग्री के जो सामने वाली साइड होती है उसे हम हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, थीटा के जो सामने वाली साइड होती है उसे हम परपेंडिकुलर बोलते हैं, और जो साथ वाली साइड होती है उसे हम बेस बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज I guess आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। अब हम देखते हैं एक इंपॉर्टेंट चीज, पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं पाइथागोरस थ्योरम से। देखो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, पाइथागोरस थ्योरम, ये थ्योरम क्या कहती है, ये थ्योरम कहती है the square of, the square of hypotenuse, जो ये हाइपोटेन्यूज का जब मैं स्क्वायर करूं, the square of hypotenuse, the square of hypotenuse is equal to, the square of hypotenuse is equal to sum of, sum of square of Sum of square of legs of legs of right triangle या राइट एंगल ट्राइंगल, ठीक है। सो इसका मतलब क्या है, देखिए समझते हैं ये क्या कह रहा है। द स्क्वायर ऑफ, ये क्या कह रहा है, the square of hypotenuse, the square of hypotenuse is equal to the sum of square of legs of right triangle. आप कहेंगे अब यहाँ पे लेग्स कौन सी हैं, यहाँ पे लेग्स क्या होती हैं, देखो लेग्स क्या होती हैं, जो ये 90 डिग्री के साथ में जो दोनों साइड्स होती हैं ना, ये वाली और ये वाली, जो 90 डिग्री के जो साथ में दोनों चिपकी हुई साइड्स है ना, दैट आर कॉल्ड लेग्स। इसे हम क्या कहते हैं, लेग्स कहते हैं राइट ट्रायंगल की। क्या कहते हैं इसे हम, लेग्स कहते हैं। सो पाइथागोरस का फॉर्मूला क्या होता है, पाइथागोरस का फॉर्मूला होता है हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज का square is equals to legs, sum of squares of legs of right triangle, that means P square plus B square. तो क्या होता है पाइथागोरस थ्योरम का formula, H square is equals to P square plus B square. ये आपको याद रखना है थ्रू आउट द trigonometry जब हम करेंगे, ये आपको हमेशा याद होना चाहिए, ठीक है। क्या होता है formula, H square is equals to P square plus B square, ठीक है। अब देखो, अब आपको पेपर में आपको ऐसी चीज आ सकती है, आपको दो साइड्स आपको गिवन हो, आपको राइट ट्रायंगल में आपको कोई भी दो साइड्स गिवन हो और आपको दूसरी चीज साइड निकालनी हो, तो आप कैसे करेंगे। मान लो आपको, मान लो आपको गिवन है, मान लो आपको गिवन है पी आपको थ्री गिवन है और बी आपको फोर गिवन है। मान लो पी आपको थ्री गिवन है और बी आपको फोर गिवन है, तो आपको हाइपोटेन्यूज निकालना है, आपको तीसरी साइड निकालनी है। तो आप कैसे निकालेंगे, आप ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। सो कैसे करेंगे, देखो H square, H square is equals to three square plus four square, यही होगा। थ्री का स्क्वायर कितना होता है, nine, nine plus sixteen is equals to twenty five. So क्या हो गया, एच स्क्वायर कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। दैट मीन्स हाइपोटेन्यूज कितना आ गया, फाइव आएगा, प्लस फाइव आएगा, माइनस फाइव क्यों नहीं आएगा, माइनस फाइव इसलिए नहीं आएगा, ये साइड है, साइड कभी नेगेटिव में नहीं होती। सो हाइपोटेन्यूज कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। सो दैट मीन्स अगर पी थ्री है, बी फोर है, तो एच कितना हो गया, एच हाइपोटेन्यूज आपका फाइव हो जाएगा। हाइपोटेन्यूज कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। मैं आपसे पूछूं, मान लो मैं एक और क्वेश्चन ले लेती हूँ, मान इसको मैं रब कर देती हूँ।
मान लो मैं आपसे पूछूं, आपको P गिवन है 5, B गिवन है आपको 12, तो आपको H बताना है, H कितना होगा, आपको H बताना है, H कितना होगा। सो अगेन आप ये वाला फॉर्मूला लगाओ, फॉर्मूला क्या होगा, h square, h square is equals to 5 square plus 12 का स्क्वायर, यही होगा। सो 5 का स्क्वायर इज 25 प्लस 12 का स्क्वायर इज 144। सो ये कितना हो जाएगा, 5 प्लस 4 9, 4 प्लस 2 6 और 169 हो जाएगा। सो h कितना आ जाएगा, हमें पता है किसका स्क्वायर होता है, 13 का होता है, तो h कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा। सो दैट मीन्स अगर P 5 है, B 12 है, तो h कितना हो गया, h 13 हो गया। H कितना हो गया, h 13 हो गया। आया समझ? अगर आपको कोई भी दो साइड गिवन हो, जरूरी नहीं सिर्फ P और B ही गिवन होंगी, B और H भी गिवन हो सकती है, आपको P निकालना है। कोई भी आपको दो साइड गिवन हो, आपको तीसरी अपने आप निकालनी है, अब इस फॉर्मूले से निकालेंगे, ठीक है। अब देखो, अब एक चीज और देखो, देखो इसको मैं रब कर देती हूं और इन दोनों को मैं लिख लेती हूं सिर्फ, इसको भी मैं रब कर देती हूं। एक डेफिनेशन और आती है, एक डेफिनेशन और है, डेफिनेशन क्या है, एक डेफिनेशन और है, और क्या है वो, पाइथागोरन ट्रिपलेट क्या होता है, पाइथागोरन ट्रिपलेट क्या होता है, पाइथागोरन ट्रिपलेट क्या होता है। देखो पाइथागोरन ट्रिपलेट बेसिकली होता क्या है, देखो मैंने अभी आपको निकाल के बताया था, मैंने आपको बताया था P अगर 3 है, B अगर 4 है, तो H कितना आ रहा था, H हमारा 5 आ रहा था। P अगर 3 है, B अगर 4 है, तो H कितना आ रहा था, H 5 आ रहा था। ये कुछ नहीं, ये बेसिकली है क्या, ये एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है। ये क्या है, एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है। और मैंने अभी आपका एक और बताया था, अगर P कितना है, 5 है, B अगर 12 है और H कितना है, H कितना था, 13 था, तो ये भी क्या है, ये भी एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है। सो पाइथागोरन ट्रिपलेट की डिफाइन क्या होती है, पाइथागोरन ट्रिपलेट की डिफाइन होती है कि ऐसी तीन, देखो एनी, मैं ये आपको देखो खुद मैं बना के ये डिफाइन बता रही हूँ आपको, ये एग्जैक्ट अगर आपको लर्न करनी है तो आप बुक में से देख सकते हैं। सो क्या है देखो, three positive integer value, three positive integer value देखो एक चीज याद रखना है, ये हमेशा क्या होंगी, पॉजिटिव होंगी। ये जो पाइथागोरन ट्रिपलेट हमेशा पॉजिटिव होगा, नेगेटिव नहीं होगा। Three positive integer value that satisfies, that satisfies Pythagoras theorem, that satisfy Pythagoras theorem is called Pythagorean triplet, is called Pythagorean triplet. तो इसका मतलब क्या है, ऐसी तीन पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू, ऐसी तीन पॉजिटिव वैल्यूज जो क्या सेटिस्फाई करे, जो पाइथागोरस, सॉरी, जो क्या सेटिस्फाई करे, जो पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई करे। दैट मीन्स वो किसे सेटिस्फाई करे, वो h square is equals to P square plus B square, इसे सेटिस्फाई करे तो हम उसे क्या कहेंगे, वो क्या है, एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है। ये दोनों के दोनों क्या कर रहे हैं, इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं। जब आप थ्री का स्क्वायर करोगे या जब फोर का स्क्वायर करोगे तो किसके इक्वल आ रहा था, फाइव के। ये दोनों क्या है, ये एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे पाइथागोरन ट्रिपलेट है। मैं चाहूंगी आप कमेंट में मुझे एटलीस्ट एक पाइथागोरन ट्रिपलेट जरूर बताएं, एटलीस्ट एक पाइथागोरन ट्रिपलेट आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। ऐसे तीन integer values, positive integer value जो क्या सेटिस्फाई करे, जो इस पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई करे, उसे हम क्या कहते हैं, पाइथागोरन ट्रिपलेट कहते हैं, ठीक है। सो देखते हैं अब न्यू नेक्स्ट चीज, इसको मैं रब कर देती हूँ, आप मुझे एटलीस्ट एक जरूर बताएंगे, ठीक है। मैं इसको रब कर देती हूँ। अब हम बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक ratios के बारे में, ठीक है। अब हम बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक ratios के बारे में। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिक ratios, ठीक है। मैं अगेन एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लेती हूँ, मैं अगेन एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लेती हूँ, ठीक है, जिसके मैं साइड्स का नाम ए बी सी, ठीक है। ये वाला एंगल कितना होगा, 90 डिग्री होगा, और इसको मैं ले लेती हूँ थीटा। इसको मैंने क्या ले लिया, थीटा ले लिया, ठीक है। सो अब मैं आपसे पूछूं, मैं आपसे पूछूं कि साइन थीटा, ये मैंने आपको बताया था, ये वाली अगर ये थीटा है तो उसके सामने वाली साइड क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। 90 डिग्री के सामने वाली साइड कौन सी होती है? हाइपोटेन्यूज होती है। और थीटा के साथ में कौन सी होती है? बेस होती है। ठीक है, सो अब मैं आपसे पूछूं कि साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी? सो साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है? P by H, that mean sine theta की वैल्यू होती है BC अपॉन में AC। ये आपको याद रखना है। साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी? BC अपॉन में AC। That means BC क्या है? BC है P और ये AC क्या है? AC है H। That means अगर आपसे पूछे साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है, साइन थीटा की वैल्यू होती है परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज। ठीक है, मैं आपसे पूछूं कॉस थीटा की वैल्यू क्या होती है, मैं पूछूं कॉस थीटा की वैल्यू क्या होती है, सो कॉस थीटा की वैल्यू होती है ए बी अपॉन में AC। क्या होगी? ए बी अपॉन में AC। सो यहाँ पे ए बी क्या है? ए बी है बी, बेस है, और AC क्या है? AC है हाइपोटेन्यूज। AC क्या है? हाइपोटेन्यूज। सो साइन थीटा किसके इक्वल है? साइन थीटा इक्वल है परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज, और कॉस थीटा किसके इक्वल है? कॉस थीटा इक्वल है बेस अपॉन में हाइपोटेन्यूज। ठीक है, सो अब एक पहला फॉर्मूला हम स्टार्ट कर रहे हैं trignometry का। पहला फॉर्मूला क्या है? पहला फॉर्मूला है कि tan थीटा किसके इक्वल होता है? tan थीटा किसके इक्वल होता है? tan थीटा इक्वल होता है साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा के। ये आपका फर्स्ट फॉर्मूला है, ये आपका फर्स्ट फॉर्मूला है। ठीक है, सो tan थीटा किसके इक्वल होता है? tan थीटा होता है साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा के। सो अगर मैं यहां से देखूं, सो tan थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी? tan थीटा की वैल्यू होगी, देखो साइन थीटा किसके इक्वल है? साइन थीटा इक्वल है p बाई एच के, p बाई एच के, और कॉस थीटा किसके इक्वल है? कॉस थीटा इक्वल है b बाई एच के, है इसके इक्वल। अब मैं इसको ऊपर ले आती हूं तो ये कितना होगा? H अपॉन में b, तो यहां से h से h कैंसिल हो जाएगा। सो tan थीटा कितना आ गया? P बाय बी के इक्वल। tan थीटा किसके इक्वल आएगा? परपेंडिकुलर अपॉन में बेस के। सो ये तीन थे आपके फॉर्मूले। अभी कॉसेक थीटा भी पड़ा है, सेक थीटा भी है और कॉट थीटा भी है। ये तीनों हम कल करेंगे। ठीक है, सो आज के लेक्चर के लिए आई गेस इतना बहुत है। अब हम कल करेंगे। आपको मैंने एक होमवर्क दे दिया, आपको मुझे कमेंट सेक्शन में पाइथागोरन ट्रिपलेट एक जरूर बताना है। ठीक है, सो मिलेंगे हम कल लेक्चर में। ठीक है, थैंक यू.